हे दोस्तों, SreeparnaSree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की जो वीडियो है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज मैं आपको बताऊंगी कि REVERSE PSYCHOLOGY क्या है और इसकी मदद से आप कैसे अपने पार्टनर से अपनी सारी बात मनवा सकते हो। पार्टनर आपको कभी भी ना नहीं कह पाएंगे और REVERSE PSYCHOLOGY के मदद से जो पार्टनर अब तक आपको इग्नोर कर रहा था, आपको छोड़ के जाना चाह रहा था, मतलब आपसे बहुत ही बदतर बिहेवियर कर रहा था, उसका बिहेवियर पूरा चेंज हो जाएगा। वो खुद आपके पास वापस आएंगे और आपकी सारी बात मानने लगेंगे। मतलब कि आपके लव रिलेशनशिप में एकदम मैजिकल सा चेंज हो जाएगा अगर ये वीडियो आप पूरा सुन लिए, समझ लिए और इसको सही से अप्लाई कर पाए तो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप समझ सकते हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो ज़रा ध्यान से सुन लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, REVERSE PSYCHOLOGY क्या है पहले आप इसको समझ लीजिए। REVERSE PSYCHOLOGY ये है कि अगर आप किसी भी इंसान को कोई भी काम करने के लिए मना करते हो तो उसको वो काम करने के प्रति इंटरेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और ये चीज़ आप बच्चे, बूढ़े से लेके यंग तक सब में आप देख सकते हो कि अगर आप किसी भी चीज़ के लिए मना करोगे तो उनको उसी चीज़ को करने के लिए जो है ना क्यूरियोसिटी बढ़ जाते हैं। अगर बच्चे को कुछ मना करोगे तो वो तो तुरंत कर देंगे, लेकिन अगर जो बड़े होंगे वो डायरेक्ट तो नहीं करेंगे, लेकिन उसके मन में, दिमाग में हमेशा वही काम करने के लिए एक बहुत ज़ोर का इंटरेस्ट महसूस होगा। तो कैसे इसको आप अप्लाई कर सकते हो अपने रिलेशनशिप में, यही मैं आज आपको बताऊंगी। सपोज करो आप अगर अपने बच्चों को बोलते हो कि कैडबरीज मत खाना, ये खाना बुरी बात है, तो वो उसी के लिए आपके पीछे पड़ जाएंगे कि क्यों नहीं खाऊं, या फिर प्लीज़ एक खरीद के दो, प्लीज़, ऐसे करके वो लोग बिहेव करते हैं। अब बड़ों की बात में आ जाते हैं। मान लो आप अपनी वाइफ को अगर मना करते हो कि आज तुम शॉपिंग मत जाना, तो आज ही जाने के लिए जो है ना उनका बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट होगा और वो बहुत ही आपको फोर्स करेंगे कि आज क्यों नहीं जाए, आज क्या हो गया, आज ही चलो ना, आज ही जाने का मन है। तो ऐसा ही होता है REVERSE PSYCHOLOGY. मतलब आप जो करने बोलोगे तो पार्टनर या फिर कोई भी इंसान उसका उल्टा करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशर महसूस करते हैं। इसका मेन रीज़न ये है दोस्तों, अगर आप किसी को कोई भी काम करने के लिए मना करते हो तो उनको बहुत प्रेशर फील होता है, उनको एक बंधन सा फील होता है, उनको झुका हुआ महसूस होता है कि मेरे ऊपर कोई हुक्म चला रहा है। ठीक है, अब हमारे जो डेली का काम है, रोज़मर्रा का जो काम है ना, वो भी अगर कोई हमें बोल बोल के बोल बोल के कराए ना, तो वही काम हमारे लिए सरदर्द बन जाता है, वही काम हमारे लिए प्रेशर बन जाता है। तो यही चीज़ है दोस्तों, अगर आप किसी को भी कोई काम करने बोलोगे तो उनका जो आत्मसम्मान है ना उसमें ठेस पहुंचता है। उनको लगता है कि सामने वाला हमें गिरा हुआ महसूस कर रहा है, इसी वजह से हमें बोल बोल के कुछ कराना चाह रहे हैं और हम उसका उल्टा करके ये दिखाना चाहते हैं कि हम किसी के अंडर में नहीं हैं, हम किसी के अधिकार में नहीं पड़ते हैं, हम स्वतंत्र हैं और हमें अपने मर्ज़ी से काम करने का जो है ना हक है, यही हम जताना चाहते हैं। और ये सारी चीज़ें हमारे सबकॉन्शियस माइंड में होता है जो कि हमें एक्चुअल में पता भी नहीं होता है। हमें बस ऐसा लगता है कि हमें मना किया गया है तो उसमें ज़रूर कुछ दाल में काला होगा और वही चीज़ करने के लिए हमारी जो है ना एकदम अंतर आत्मा एकदम बेचैन हो जाते हैं। तो यही चीज़ आपको सिंपली लव रिलेशनशिप में यूज़ करना है। अगर आप चाहते हो आपके पार्टनर से कोई भी काम करवाना, कोई भी बात मनवाना, तो बस सिंपली आप उसके उल्टे बोलना स्टार्ट कर दो। मतलब कि मान लो आप उनको उनसे शादी का वादा चाहते हो, ठीक है, आप उनको बोलते हो कि चलो हम शादी कर लेते हैं या फिर चलो जल्दी से शादी करते हैं, हमारा उम्र निकलते जा रहा है, या फिर चलो हम घर में बात करते हैं, तो देखना पार्टनर फिर बहाने मारेंगे कि नहीं अभी नहीं, अभी हमारा करियर सेट नहीं हुआ, या फिर अभी हम हमारे पेरेंट्स को नहीं बता सकते हैं, ये वो फलाना ढिमकाना, वो ऐसे करके आपको बहुत सारे बहाने देंगे। लेकिन अगर आप चाहते हो कि REVERSE PSYCHOLOGY के मदद से वो आपकी बात माने, तो उनको आपको ऐसे बताना पड़ेगा कि हमारे ना शादी पता नहीं होगा या नहीं होगा, हम तो पेरेंट्स को बता ही नहीं पाएंगे, मैं तो खास करके नहीं बता पाऊँगी या फिर नहीं बता पाऊँगा, पता नहीं क्या होगा। तब जाके पार्टनर को प्रेशर फील होगा कि वो शादी के लिए ज़्यादा सोचे। लेकिन अगर आप ज़्यादा सोचोगे, ज़्यादा बोलोगे, तो बहुत ज़्यादा चांसेस है पार्टनर आपको मना करते रहेंगे, ठीक है। सेम चीज़ें अगर मान लो आप उसको कॉल करते हो और आप हमेशा बोलते हो कि तुम तो मुझे कॉल ही नहीं करते हो, तो मुझे रोज़ कॉल करना, तो मुझे सुबह क्यों नहीं किए, ये क्यों नहीं किए, वो क्यों नहीं किए, तो उनको और भी ज़्यादा आपसे इरिटेशन होने लगता है, वो और भी कॉल कम करने लग जाते हैं। और इसी तरह से अगर आप ये कहोगे कि अभी कॉल मत करना, मैं बिज़ी हूँ, या फिर बाद में कॉल कर लेना, या फिर अभी मेरा काम है, अब मैं नहीं बात कर सकता, फिर नहीं बात कर सकती, तो वो उल्टा करेंगे और वो आपको ज़्यादा कॉल करेंगे, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों अगर आप अपने पार्टनर से कुछ भी मनवाना चाहते हो और उसको सीधे मुँह बोल बोल के बोल बोल के आप थक चुके हो, तो ज़रूर आप ये REVERSE PSYCHOLOGY का यूज़ करके उस हालात को सही कर सकते हो। बहुत से ऐसे पार्टनर हैं जो आपकी बातें नहीं मानते। आप अगर उत्तर दिशा में जाने बोलोगे तो वो दक्षिण दिशा में जाएंगे, तो आपको क्या बोलना है, आपको दक्षिण दिशा बोलना है, तभी वो उत्तर दिशा में जाएंगे। और आपको ऐसा लग सकता है कि पहले पहले जब आप अप्लाई करोगे ना, आपको डर लग सकता है कि अगर मैं ऐसा बोलूँ, अगर वो सच में ऐसा ही कर दे तो। तो दोस्तों इस चीज़ का डर क्या है, वैसे वो तो अपने मन का कर ही रहे थे ना, तो आप बस ऐसे सोचो ना कि थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करके देख लेते हैं, ठीक है।
ऐसा सोच समझ के आप थोड़ा थोड़ा करके स्टार्ट कर दो और जैसे ही आप देखते जाओगे और धीरे धीरे आप भी इस चीज़ में माहिर होते जाओगे तब आपको ये चीज़ बहुत इजी लगने लगेगा। पहले पहले आपको डेफिनेटली आपको कठिन हार्ड लग रहा होगा कि अगर मैं उल्टा बोल दूँ पता नहीं क्या होगा, पार्टनर अगर वैसा ही कर दे तो, ऐसा सबको लग रहा है। इसीलिए आप छोटा छोटा करके ट्राई करना, छोटा छोटा मतलब एकदम से छोटा छोटा बात से ट्राई करके देखना कि पार्टनर अगर आप उल्टा बोल रहे हो तो वो उल्टा कर रहा है या नहीं कर रहा है। जैसे वो ये काम करते जाएंगे, क्योंकि ये ह्यूमन psychology है, ह्यूमन बिहेवियर, उनको तो करना ही है डेफिनेटली। वैसे आपका क्या होगा, धीरे धीरे आत्मविश्वास बढ़ता जाएगा, आप भी बहुत ही ये जो है ना माइंड गेम खेलने में बहुत ज़्यादा माहिर हो जाओगे और इससे आपके रिलेशनशिप में बहुत प्रॉब्लम कम हो जाएगा। क्योंकि अक्सर इसी बात को लेके सभी लड़ते रहते हैं, एक पार्टनर बोलता है ऐसा करो, सामने वाले बोलेंगे नहीं मैं ये नहीं करूँगा। तो अगर आपके मन में कुछ और है और आप बोल रहे हो उनके ही मन का, तो इससे रिलेशनशिप में भी अंडरस्टैंडिंग बढ़ जाएगा, ठीक है। और वो वही करेंगे जो क्या आप चाहते हो। तो ये बहुत बहुत ही अमेजिंग ट्रिक है, इसको बहुत अच्छे से इस्तेमाल करना अपने रिलेशनशिप में। इसको अप्लाई करके आप देखना कितना ज़्यादा मैजिकली आपको जो है ना रिटर्न मिलता है, कितना ज़्यादा मैजिकली आपको इफेक्ट देखने को मिलता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। ऐसे रिलेशनशिप के अमेजिंग वीडियोस रेगुलरली चाहते हो तो sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकॉन ज़रूर दबा देना। और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फॉर एप्लीकेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।